वेल बिग बॉस 17 के ग्रैंट फिनाले में सभी को अंकिता लोखंडे के टॉप 3 में पहुचने की उम्मे थी हाला कि आखिरी वक्त पर ऐसा कुछ नहीं हुआ लेकिन अंकिता का सफर टॉप 4 में ही खत्ब हो गया जहां एक्टरेस को सपोर्ट करने वाले फैंस में मायू सी चा गई वहीं अंकिता का भी चहरा उतर गया हाला कि ग्रैंट फिनाले के बाद एक्टरेस ने पहला पोस्ट शेयर किया इस पर उनके हभी विकी जैन का भी रियक्शन सामने आया है लेकिन अब आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं कि आखिर उन दोनों को ट्रोल क्यों किया जा रहा है देखें अंकिता लोखंडे टेलिविजन इंडस्ट्री का बहुत बड़ा फेस है लोगों को उनके टॉप थ्री में पहुशने की पूरियों में थी लेकिन एन वक्ट पर पूरा पासा ही पलट गया दरसल अंकिता उदास मन से शो से बाहर निकली थी मीडिया में भी उन्होंने कोई वर्जिन नहीं दिया और फेपराजी के कैमरे से वो बचती हुई नजर आई लेकिन अब एक्टरस ने पहला पोस्ट शेयर किया है इसके साथ ही विकी जयान ने भी अपनी पतनी के लिए सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट किया है सल्मान खान के शो में स्ट्रॉंग गेम खेलते हुई फिनाले तक का सफरताई करने वाली अंकिता लोखंडी ने चैनल और होस्ट के लिए दिल छो लेने वाली बात कहीं है अंकिता ने एक्स प्लेटफॉर्म पर ग्रैंट फिनाले के वीडियो शेयर करते हुई लिखा कि उनकी जर्नी कुछ ऐसी रही जिसे वो हमेशा सेलिप्रेट करेंगी उन्होंने सल्मान खान और मेकर्स को इस अपॉर्चुनिटी के लिए धनेवाद दिया है अब इस पोस्ट के बाद ही विकी जैन ने भी अपनी पत्नी के लिए एक बहुत ही प्यारा सा कैप्शन लिखे इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया जिया शो में अक्सर अपनी वीवी से लड़नी वाली विकी जैन ने इंस्टेग्राम पोस्ट में पतनी पर प्यार लुटाया विकी ने अंकिता की जर्नी को शांदार बताते हुए लिखा अंकिता तुमने जैन और लोखंडे परिवार को प्राउट फिल करवाया है चाहे आपके गेम खेलने का अंदाज हो या फिर आपका कभी ना हिम्मत हार ना हर चीज में आप बेस्ट थे और मुझे यकीन है कि सारे तुम्हारे फैंस दोस्ट सब प्राउट होंगे तुम्हारे पर लेकिन जैसे ही विक्की का ये पोस्ट सामने आया लोगों ने इनको ट्रूल करना शुरू कर दिया जी हां गौरी नाम के एक यूजर ने लिखा नौटन की पर सॉनिफाइट वहीं एक ने लिखा खुद को बता रहे हो या लोगों को एक का कहना था अंकिता बेटा वादा करो ऐसे शो नहीं करोगी और परिवार का नाम नहीं खराब करोगी ट्रैकिट में काइन वर्ड्स बाय विक्की की माता जी वहीं एक ने तो कह दिया विक्की बेटा कल रात तुम लोग लड़ी तो नहीं वैसे इस वाइरल होते पोस्ट पर ये तो थी लोगों की राय अब आपका इन तस्वीरों पर क्या कुछ कहना है आप हमें जल्दी से कॉमेट करके पता सकते हैं फिलाल आज के लिए तहीं और भी ऐसी वीडियोज को देखने के लिए आप जड़ रहें बोल्ट सकाई के साथ अब तक के लिए नमस्कार